हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। आप लोग में से बहुत लोगों ने मुझे कई बार सवाल किया है कमेंट सेक्शन में कि हमारे AirPod जो है वो खो गए हैं, गुम गए हैं, मिल नहीं रहे हैं, तो इसको किस तरीके से हम ढूंढ सकते हैं। तो बहुत ही simple easy to use method है, कोई इसमें जो है बहुत ही ज़्यादा कुछ साइंटिफिक या कोई रॉकेट साइंस वाली तो चीज़ है नहीं, लेकिन AirPods ऐसी चीज़ है जो कि कभी भी गुम सकते हैं। ये होता है इतना छोटी सी एक चीज़ और यहाँ वहाँ आपके कान में से जो है कहीं भी ये गिर सकते हैं। तो आइए देखते हैं दोस्तों इस वीडियो के अंदर कि किस तरीके से आपके AirPods अगर कहीं गिर जाए, गुम जाए या उसका केस जो है वो गुम जाए या AirPods case के साथ गुम जाए तो किस तरीके से आप जो है बड़े आसानी से उसको ढूंढ सकते हैं। AirPods जिस किसी आईफोन के साथ आप पेयर करते हो या आईपैड के साथ पेयर करते हो तो ऑटोमेटिकली जो है वो उसके फाइंड my application के अंदर ऐड हो जाते हैं। तो फाइंड my application आपको यूज़ करने आना चाहिए। इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी बहुत बार वीडियोस बना चुका हूँ और इसमें आपको आपका आईफोन अगर गुम जाए तो भी आप जो है इस एप्लीकेशन से ढूंढ सकते हो। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे जो AirPods है उसकी लोकेशन यहाँ पर बताएगा। फाइंड my application के अंदर जो है आपके AirPods की लास्ट नोन लोकेशन जो है ज़रूर इसके अंदर बताएगा। अगर AirPods के अंदर बैटरी है तो करंट जो लाइव लोकेशन है वो बताएगा। अगर AirPods की बैटरी जो है कंप्लीटली डाउन हो गई तो भी उसकी जो लास्ट नोन लोकेशन है, यानी कि बैटरी पूरी ख़त्म होने के पहले किस लोकेशन पे आपके AirPods थे वो आपको देखने मिल जाएगा। तो यहाँ पे फाइंड my application के अंदर आपको यहाँ पे तीन टैब जो है नीचे नज़र आएंगे। इसके अंदर आपको डिवाइसेस वाले टैब पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैप पे किस तरीके से मेरे AirPods की लोकेशन नज़र आ रही है। अब यहाँ पे जो है नबील्स AirPods करके यहाँ पे लिखा हुआ है, तो यहाँ पे इस पर हमको जो है टैप कर लेना है। अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे जो AirPods है यहाँ पे उनको ढूंढने के लिए हमको दो ऑप्शंस मिलते हैं। अगर AirPods जो है हमारे जो ईयरबड्स है वो कहीं पे गिर जाते हैं तो आप किस तरीके से उनको ढूंढ सकते हैं, पहले वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे प्ले साउंड का ऑप्शन है। अगर आपके घर में या आसपास कहीं गुम गए हैं तो आप उनको जो है इस तरीके से ढूंढ सकते हैं, या फिर लास्ट नोन लोकेशन पे पहुंचकर भी आप प्ले साउंड करके जो है उसको ढूंढ सकते हैं। या सपोज आपके कोट में, आपके जैकेट में, आपके बिस्तर के आसपास जो है कहीं वो गिर गए तो भी आप इस तरीके से उनको ढूंढ सकते हैं। तो प्ले साउंड पे हम लोग एक बार क्लिक कर लेते हैं यहाँ पे। यहाँ पे आप जैसे सुन सकते हो कि ये जो साउंड है ये प्ले हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि इसमें से एक पर्टिकुलर जो AirPod है उसको आप म्यूट कर दे, सपोज आप लेफ्ट वाला ढूंढ रहे हो और राइट वाले आपको आप म्यूट करना चाहते हैं तो राइट पे जो है टैप कर लीजिए, आपका जो राइट AirPod है वो म्यूट हो जाएगा और लेफ्ट वाले पे आवाज़ आती रहेगी। अभी मेरे हाथ में जो है मैंने लेफ्ट वाला AirPod पकड़ा हुआ है जो कि Mic के पास है, इसलिए आपको ये वाली आवाज़ आ रही है। और अब जब आपके AirPods आपको मिल जाए तो स्टॉप पे आप क्लिक करेंगे तो आपके AirPods का जो साउंड है वो बंद हो जाएगा। अगर आपके AirPods आपके केस में रहते हुए केस के साथ गुम जाए या फिर आपका केस भी अगर अलग से गुम जाए तो भी आप जो है इसको बड़े ही आसानी से ढूंढ सकते हो। इसके लिए दोस्तों आपको जो है डायरेक्शंस यहाँ पे लिखा हुआ है, इस पे टैप कर लेना है और यहाँ पे आपके AirPods की जो लास्ट नोन लोकेशन होगी वो आपके एप्पल मैप्स के अंदर जो है ओपन हो जाएगी।
यहाँ पे गो लिखा हुआ है, गो पे क्लिक करके आप जो है ड्राइव, वॉक या फिर पब्लिक ट्रांसपोर्ट से अपने AirPods की लास्ट नोन लोकेशन पे पहुंच सकते हैं। एक बार आप लास्ट नोन लोकेशन पे पहुंच जाए तो वहां पे पहुंचने के बाद आप प्ले साउंड करके जो है अपने AirPods को बड़े ही आसानी से ढूंढ सकते हैं। एक बात का ध्यान रखिए दोस्तों, AirPods जो है बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव चीज़ है और क्योंकि ये बहुत ज़्यादा महंगी चीज़ है और हर कोई इसको अफोर्ड नहीं कर पाता, तो ये चीज़ जो है लोगों को उसको अपने पास रखने के लिए, चुराने के लिए जो है बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करती है, आकर्षित करती है। तो इसलिए अपने AirPods का ख़ास तौर पे ख्याल रखिए और आपके AirPods जो है आपको काफ़ी टाइम तक जो है अच्छे तरीके से सर्व कर पाएंगे। तो यही है दोस्तों सबसे आसान तरीका आपके lost AirPods को या stolen AirPods को ढूंढने का। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.